हाय, मैं Nitin Niharika technology Bhopal. Welcome challenge to learn Tally E R P nine G S T in easy steps. आज के वीडियो में हम सीखेंगे टैली में backup लेने के तरीके, डाटा को सुरक्षित रखने के तरीके, जिससे हम कभी भी और कहीं भी देश में या विदेश में अपना डाटा चेक कर सके। आइए जानते हैं टैली में डाटा की इम्पोर्टेंस क्या है। टैली में यदि आप एकाउंटिंग करते हैं तो टैली का डेटा backup कम से कम तीन डिवाइस में होना चाहिए, क्योंकि कम्प्यूटर में वायरस, हैकिंग, file delete होने का खतरा बना रहता है। प्राकृतिक आपदा के कारण हमारा computer खराब हो सकता है। उस स्थिति में कैसे डाटा सुरक्षित रख सकते हैं ये हम देखेंगे। हम यात्रा कर रहे हो तो भी हमें अपना डाटा चेक करते हुए आना चाहिए। अपने डाटा एंट्री के भरोसे ना रहे, क्योंकि ऑपेरटर जॉब कभी भी छोड़ सकता है और कभी कभी हमसे गलत entry, Duplicate entry हो जाती है या गलती से Voucher delete हो जाता है, कोई नया ऑपेरटर गलत तरह से एंट्री कर देता है। इन सभी स्थिति से निपटा जा सकता है अगर आप backup लेना जानते हैं। Three methods to save Tally data. पहला आपकी हार्ड डिस्क, दूसरा पेन ड्राइव, तीसरा on mail your Gmail account. हमें तीनों तरीके से backup लेना चाहिए या कम से कम दो तरीकों से तो लेना ही चाहिए। First device your system hard disk. हमें अपने कंप्यूटर में या अपने हार्ड डिस्क में डाटा backup कैसे लेना चाहिए वह पहले हम सीखते हैं। अपने ही कंप्यूटर के डी या ई ड्राइव में फोल्डर बनाएं, जैसे कि डी ड्राइव में D colon slash tally backup, ये tally backup नाम का फोल्डर है। तो ये डी ड्राइव हम ओपन कर रहे हैं। सो my computer में डी ड्राइव ओपन करेंगे, यहाँ राइट क्लिक करेंगे, फोल्डर पे जाएंगे, न्यू फोल्डर क्रिएट करेंगे और इस फोल्डर का नाम रखेंगे tally backup या जो भी आप नाम रखना चाहते हैं। मैंने tally backup रखा हुआ है और ये फोल्डर हमने क्रिएट कर दिया है। और यहाँ डेट का फोल्डर बनाएंगे जिस डेट में आप backup लेना चाहते हैं, यानी कि डी ड्राइव tally backup के अंदर हम एक डेट का फोल्डर बनाएंगे, जैसे zero seven zero five two thousand nineteen, मतलब सात पाँच उन्नीस का मैं backup लेना चाहता हूँ। तो ये डी ड्राइव में tally backup मैंने फोल्डर ओपन किया है। यहाँ राइट क्लिक करके न्यू में जाके एक फोल्डर क्रिएट करेंगे और इस फोल्डर को हम रीनेम करेंगे। रीनेम करके हम नाम देंगे zero seven zero five two thousand nineteen, यानी सात पाँच दो हज़ार उन्नीस का backup मैं इसमें लेना चाहिए। सात पाँच दो हज़ार उन्नीस का मैंने फोल्डर बनाया है, यानी आज की तारीख सात पाँच दो हज़ार उन्नीस में मैं अपनी मेन लोकेशन से, यानी कि टैली की मेन लोकेशन जहाँ पे टैली डाटा स्टोर करता है, वहाँ से मैं डाटा फोल्डर को कॉपी करके इस सात पाँच दो हज़ार उन्नीस डाटा में पेस्ट करूँगा। हमारी मेन लोकेशन यानी टैली डाटा कहाँ स्टोर करता है ये मैं आपको पिछले वीडियो में बता चुका हूँ। आइए फिर से बताता हूँ। टैली ओपन करेंगे और सबसे नीचे यहाँ पे एफ ट्वेल्व कॉन्फ़िगर बटन पे हम क्लिक करेंगे।
क्लिक करते ही आपको कॉन्फ़िगरेशन की विंडो आएगी, जिसमें आपको जाना है डेटा कॉन्फ़िगरेशन के ऑप्शन। डेटा कॉन्फ़िगरेशन के ऑप्शन पे हम एंटर प्रेस करेंगे तो आपके सामने विंडो आएगी डेटा कॉन्फ़िगरेशन की, जहां पे लिखा है location of data files D colon slash Tally new data. यहाँ पे जो भी लोकेशन लिखी होगी वहीं पे टैली अपना डाटा स्टोर कर। तो आपको ये लोकेशन ध्यान रखनी है और यही लोकेशन हम अपने कंप्यूटर में ओपन करेंगे। तो हमने अपने कंप्यूटर में ओपन करी है कंप्यूटर डी ड्राइव में टैली न्यू डाटा। तो आप देख रहे हैं टैली न्यू डाटा के अंदर एक ही फोल्डर दिख रहा है टेन थाउजेंड, यानी इसमें एक ही कंपनी अभी बनी हुई। हमें जो backup लेना है वो टैली न्यू डाटा फोल्डर का backup हमें लेना है। तो डी ड्राइव में जाएंगे, टैली न्यू डाटा, इस पर हम राइट क्लिक करेंगे, इसको हम कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद हमने जो backup का फोल्डर बनाया टैली बैकअप, इस फोल्डर को हम ओपन करेंगे। इस फोल्डर में हमने एक डेट का फोल्डर बनाया सात पाँच दो हज़ार उन्नीस, यानी हम जो backup ले रहे हैं वो सात पाँच दो हज़ार उन्नीस में ले रहे हैं। यहाँ पे हम राइट क्लिक करेंगे और पेस्ट करेंगे। तो देखिए हमने ये डाटा टैली न्यू डाटा हमने पेस्ट कर दिया सात पाँच दो हज़ार उन्नीस के फोल्डर के अंदर, यानी ये जो backup है मेरा ये कौन सी डेट का है, सात पाँच दो हज़ार उन्नीस। इसी प्रकार हमें अगली डेट का backup लेना है तो हमें वापस टैली बैकअप में आना होगा। यहाँ पे एक न्यू फोल्डर बनाएंगे और इस न्यू फोल्डर को हम नाम देंगे आठ पाँच दो हज़ार उन्नीस, यानी जब हम आठ तारीख में होंगे तो इस फोल्डर को हम ओपन करेंगे और टैली की जो मेन लोकेशन है जो हमें डेटा कॉन्फ़िगरेशन में दिखाई देती है वहाँ से हम फोल्डर लाके यहाँ पे पेस्ट करेंगे। इस प्रकार हमारे पास अलग अलग डेट के backup हो जाएंगे। हम चाहे तो तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन का backup हम रख सकते हैं, फिर पुराने backup को हम डिलीट करते चले जाएंगे। अलग अलग डेट में backup रखने से फ़ायदा ये है कि हमें ऐसा लगता है कि पुरानी डेट का डाटा सही है तो हम पुरानी डेट को रिकवर कर सकते हैं, डाटा को हम रिकवर कर सकते हैं। अब हमारा जो दूसरा डिवाइस है जिसमें हम backup ले सकते हैं वो हमारा पेन ड्राइव है। अब हमारा दूसरा डिवाइस जहाँ पे हम अपना डाटा सेव कर सकते हैं वो है pen drive. Computer hard disk के क्रैश होने का खतरा हमेशा बना रहता है, इसीलिए हम टैली डाटा को पेन ड्राइव में भी कॉपी करके रखना चाहिए। तो डेटा कॉपी करने का बहुत ही सिंपल तरीका है, यानी जो हमने backup का फोल्डर बनाया, टैली बैकअप का डी ड्राइव में फोल्डर बनाया, उस फोल्डर को हम कॉपी करेंगे और पेन ड्राइव में पेस्ट। इस प्रकार हमारा डाटा पेन ड्राइव और हार्ड डिस्क दो जगह सेव हो जाएगा। तीसरा और सबसे ज़रूरी डिवाइस जहाँ पे हम अपना डेटा सेव कर सकते हैं वो है हमारा जीमेल अकाउंट, जो हम लोग बिल्कुल भी यूज़ नहीं करते। इस डिवाइस का फ़ायदा ये है कि प्राकृतिक आपदा या किसी अनहोनी के कारण आपका कंप्यूटर ख़राब हो जाए या पेन ड्राइव खो जाए तो हमें हमारा डाटा जीमेल अकाउंट पे मिल सकता है। तो हमें अपना डाटा और सुरक्षित रखने के लिए हम क्या करेंगे, हमारा जो डी ड्राइव में टैली बैकअप के नाम का फोल्डर है उसे हम जीमेल पर अपलोड करेंगे। तो आइए देखते हैं कैसे हम अपलोड करते हैं।
तो जीमेल में हमें अपना backup अपलोड करने के लिए हमें जीमेल अकाउंट ओपन करना पड़ेगा। मैंने अपना जीमेल अकाउंट मोजिला फायरफॉक्स में ओपन किया हुआ है। आप चाहे तो फायरफॉक्स में या क्रोम में या जो भी ब्राउज़र आप यूज़ कर सकते हैं उसमें हम ओपन कर सकते हैं। तो ओपन करने के बाद ये आपको डॉट डेट गूगल ऐप्स यहाँ पे हमें क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करने के बाद ये ड्राइव का ऑप्शन है, ये ट्रायंगल शेप में लिखा हुआ है, इसे हम क्लिक करेंगे तो ये गूगल ड्राइव होती है। अब गूगल ड्राइव ओपन होने के बाद आप देखिए ये बटन है ऊपर न्यू का बटन, इस पर हम क्लिक करेंगे। थोड़ा सा टाइम लेता है ये। न्यू पर क्लिक करने के बाद आपके पास दो ऑप्शन आ रहे हैं, फाइल अपलोड, फोल्डर अपलोड। अगर आपके पास फाइल है तो फाइल अपलोड कर सकते हैं, लेकिन हमारे पास फाइल नहीं है, हमारे पास फोल्डर है। यानी हमने जो backup बनाया उसका हमने एक फोल्डर बनाया, उस फोल्डर में जितनी भी फाइल है वो सारी अपलोड हो जाएगी अगर हम फोल्डर अपलोड करेंगे। तो हम क्लिक करेंगे फोल्डर अपलोड पर। तो जैसे ही हम फोल्डर अपलोड पर क्लिक करेंगे हमसे पूछेगा कि कौन सा फोल्डर अपलोड करना है। तो हमें हम पता है कि हमारा जो फोल्डर है वो डी ड्राइव में है, टैली backup का फोल्डर है। इसको हम सिलेक्ट करेंगे और अपलोड पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही हम अपलोड पे क्लिक करेंगे राइट साइड में देखिए अपलोडिंग चालू हो जाएगी, अपलोडिंग वन आइटम। तो जैसे ही अपलोड कंप्लीट होगा आपको ये राइट क्लार राइट वाला मार्क आएगा टैली backup, ये अपलोड हो गया और आपको गूगल ड्राइव में टैली backup नाम का फोल्डर यहाँ पे दिखाई देगा। ये टैली backup का फोल्डर आप देखिए माई ड्राइव में अपलोड हो गया है। और इस backup के फोल्डर को हमें डाउनलोड करना, अपने कम्प्यूटर पर डाउनलोड करना हो तो सिंपल टास्क है, इसको राइट क्लिक करना है और डाउनलोड पे क्लिक करना है। तो आज का ये वीडियो यहीं तक था। अगर पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे प्रेस करें। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए see you, tata, bye bye and love you all.